नया साल पूरे बीसों में एक नया अनन्द और उल्लास ले करके आता है और लोगों में एक उत्साव का महौल बना रहाता है नया बर्स आने पर हम इसका स्वागत तो करते ही है साथ ही बीते बर्स को अलविदा भी कहते हैं दुनिया भर में नया साल को अलग अलग परंपरा और अनुस्ठनों के सथ मनाया जाता है नव बर्स को मनाने का तरीका बेसक सब देशों में अलग होता है लेकिन इसका एक ही मकसद होता है खूसिया फैलाना नया साल हर देश में मनाया जता है क्या आपको पता है कि अलग अलग देशों में नया साल कैसे लोग मनाते हैं अगर नहीं पता है तो बने रहे इस वीडियो में एंड तक इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हर देश में नया साल कैसे मनाया जता है संजुक्त राज अमेरिका अमेरिका में नौ बर्स को एक परिवारिक भोजन के साथ मनाया जता है और लोगों का मनना है कि यह अच्छे भागय के लिए होता है यहाँ पर एक बिस्स परकर का भोजन बनाया जता है और लोग साथ में मिल कर कि इस भोजन को कर दे जिस भोजन का नाम है लोबिया और अमरीकी इस दिन्य परकर का कवीता भी गाते हैं एस्पेन एस्पेन जैसे खुबसूरत देश में लोग बड़ी ही दिल्चस्प और परंपरा के साथ नया साल का स्वगत करते हैं एस्पेन के लोगों में नय साल की इसाम को बारा अंगुर खाने का परचलन है और लोग घड़ी के हर एस्ट्रो के साथ एक अंगुर खाते हैं यहनी कि एक घंटा जैसे ही पूरा होता है और एक घंटी बज़ती है तो एक अंगूर खाएंगे फिर दूसरे घंटे पर एक अंगूर फिर तिसरे घंटे पर एक अंगूर ऐसे ऐसे करके 12 घंटे में 12 अंगूर खाते हैं आप सोच रहे होंगे कि 12 अंगूर ही क्यों खाते हैं तो आपको बता दे एस्पैनिस रिवाज के अंसार लोगों के ये मने आता है कि परते का अंगूर आगामी बर्स के हर महीने के लिए 100 भागय लेखा रहता है इसी परता को बढ़ावत देने और उत्साओ को मनाने के लिए एस्पैनिस लोग एक जगई इक खठा हो करके हर एक घंटे पर एक अंगूर खाते हैं रूस यहाँ पर लोग नए साल की पूर्ब रात्री में एक चमच डाल खाते हैं और जूते के तल पर पैसा रखते हैं इससे उन लोग का मनना है कि नए साल में हर कदम पर उन्हें पैसा मिलेगा और इन कामों को यह लोग अगले 12 महीने तक समरीधी का वहाग मानते हैं कुछ शासी लोग नए साल की रात्री को अपने मिरतक प्रियाजनों के कबरिस्तान में बिताते हैं फिलिपिन्स यहाँ के लोग नए साल की संध्या पर गोल गोल बिंदिया वाले कपड़े पहनना पसंद करते हैं और अपने येबों में सींके रखते हैं दरसले यहाँ पर यहाँ मने आता है कि गोल-गोल चीजे संपंता की परतीक होती है इसलिए लोग गोल-अकार वाली चीजे जैसे संत्रा, आननास, अमरूद, इतियाधी को 9 साल के रात में खाते हैं जर्मनी इहां के लोग नए साल की आधी रात में अपने नए साल के भवी से जानने के लिए चामच में लेड के टुकड़े डाल कर पिगलाते हैं और उन्हें ठंडे पानी में फेक देते हैं और फिर उन टुकड़ों को आकार की बेयाख्या कर अपने नए साल का आकलन करते हैं ग्रीस ग्रीस में नए साल में परसंसा गान गाना बहुत आम बात है और लोग परसंसा गान गाते हैं बच्ची इसे गाकर अपने परिबार और पडोसियों से पैसे पराप्त करते हैं जब नए साल के लिए उल्टी गिंती शुरू होती है नया साल उसके लिए भागय साली मना जाता है यहाँ पर लोग नया साल की रात में अपने घरों से पुराने फरनीचरा और उपकरना जैसे टीबी और रेडियो, चुला, कपड़े, आधी को खिरकी से बाहर फेक देते है यहाँ पर लोग नया साल की सिर्वात, नई चीज़ों के साथ करना पसंद करते है क्यूबा, यहाँ पर यहाँ मना जाता है कि यदि आपको यातरा करनी के त्वी बड़ी इचा हो रही है तो आप नया साल की आधीरत को सुटकेस के साथ अपने घर का पूरा चकर लागा हो इसकी पीछे यहाँ मना जाता है कि ऐसा करने से आपको पूरे साल यातरा करने के कई और सब मिलेंगे कुछ लोग रात को अपने घर करते हैं तथा कुछ खिरकी से बाहर पानी ठेकते हैं वराजिल में बुरी अत्माउछ से चुटकारा पाने के लिए नया साल के एक दिन पहले साम को सफेद कपड़े पानते हैं साथ ही कुछ लोग नए साल के पहले सप्ता हमें परती एक दिन साथ सागरों की लहरों में कूद देते हैं में फूल फेकने की परमपरा को निभाते हैं और अपको बता दे भारत में भी नए साल की शुरुवात पूरी धुंगधाम के साथ होती है यहाँ पर लोग नए साल की जुरदार पाटिया आयुजित करते हैं जिनमें सराब से लेकर केक की पूरी ब्यवस्था होती है भारत में कुछ लोग नए साल के संकलब के रुप में बूरी यादतों जैसे सराब ना पीने, सिग्रेट ना पीना अनाइटी कारिया न करना और अपने स्वास्ते पर धेहन देना इन जैसे कारियों पर शापत लेते हैं मुझे उमिदे कि या नए सल के वीडियो आपको पसंद आएगी तो कमेंट किजिए और सेर किजिए इस वीडियो के जयदा से जयदा, धन्यवाद